Good afternoon students of class fourth. Butterfly और काइट की जो पोएम थी वो हमने पढ़ी। आज हमें इसकी बुक एक्सरसाइज करनी है। तो फर्स्ट हम स्टार्ट कर रहे हैं। A paper kite was dancing upon the paper kite किस पर डांस कर रही थी? वाइंड, ब्रीज या स्टॉर्म? तो ब्रीज पे डांस कर रही थी। हल्की हल्की हवा चलती है, मंद हवा का झोंका जो होता है उसे ब्रीज कहते हैं। तो इसका आंसर है breeze. The kite looks down to earth and sees. जो काइट है वह नीचे देखती है और पृथ्वी की तरफ और समुद्र की तरफ, और क्या एंड सीज वो क्या, सॉरी यहाँ पर सीज मतलब देखती है। The kite looks down to earth, वो नीचे देखती है पृथ्वी की तरफ और क्या कहती है वो? बर्ड, वो किसको देखती है? वो बर्ड को देखती है, बटरफ्लाई को देखती है या चिल्ड्रन को देखती है? तो वो बटरफ्लाई को देखती है क्योंकि वो तो ऊंची उड़ती है काइट, और वह नीचे जब देखती है तो वो बटरफ्लाई को देखती है। How would you like to be blanks above the world. अब वो कहती है तुम्हें कैसे लगता है? तो फ्लाइंग, स्लीपिंग या डांसिंग? तो dancing. How would you like to be dancing above the world. तुम्हें इस पृथ्वी के ऊपर डांस करना जो है, ये पूरा विश्व है, इस पर डांस करना कैसे लगता है? The blanks was the toy of a stupid boy. अब स्टूपिड बॉय का टॉय खिलौना कौन था? कौन होता था? कौन, बर्ड या काइट या बटरफ्लाई? तो क्या आएगा इसका आंसर? काइट, क्योंकि काइट को खुद उड़ती नहीं है, दूसरे लोग उड़ाते हैं। ये जो है आपका फिल इन दी ब्लैंक्स है, इसमें आपको पोएम की लाइंस कंप्लीट करनी है। टॉलर देन दी ब्लैंक्स और ट्रीज, तो यहाँ पर क्या आएगा? हील्स। किससे बड़ी थी वो? हील्स और ट्रीज से। A butterfly in the flight will flight still soaring haughtily. Take a good look at me, not on your terms, replied the butterfly. ये सारी लाइंस आपको पोएम में मिल जाएगी। इसके बाद में जो सी नंबर वाला क्वेश्चन है ये आपको सेल्फ करना है, इसमें भी आपको पोएम की लाइन कंप्लीट करनी है, ये भी आपको पोएम से मिल जाएगी। ओके, तो ए बी सी ये तीन आपको बुक में कंप्लीट रखने हैं अभी।